Hello, good morning everybody. मैं GMR Competition Edge के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। आ, कोरोना वायरस जो है पूरी दुनिया में फैला हुआ है, कोविड नाइन्टीन चल रहा है और कब तक चलेगा इस बात की अभी कोई आशा भी नहीं है। इस बीच आप लोगों की पढ़ाई न रुके, आपका, आपकी, आपकी स्टडी डिस्टर्ब ना हो, इसलिए हम लोगों ने अपना ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया है। अभी इसमें हम लोग पहले मॉडर्न हिस्ट्री का, आधुनिक भारत का एक टॉपिक पढ़ चुके हैं। आधुनिक भारत मॉडर्न हिस्ट्री में पहला टॉपिक पोस्ट मुगल एज यानी उत्तरकालीन मुगल को हम लोग पढ़ चुके हैं। आज हम लोग आधुनिक भारत मॉडर्न हिस्ट्री के second topic arrival of European companies in India यानी हमारे देश में जो यूरोपियन कंपनी आई थी, जो यूरोप से कंपनी आई थी, आज हम उनके बारे में पढ़ेंगे। सुनिएगा और हर चीज़ को समझिएगा। ये दो टॉपिक हैं आधुनिक भारत मॉडर्न हिस्ट्री में, ये दो टॉपिक हैं। पहला टॉपिक है उत्तरकालीन मुगल और दूसरा भारत में यूरोपियन कंपनियों का आगमन। अगर ये दोनों टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए तो आधुनिक भारत का ऑलमोस्ट हिस्सा आप बड़े आराम से इजीली फिर आप समझ सकते हैं। इसलिए आज इस टॉपिक को मेरा प्रयास रहेगा कि मैं आपको बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास करूं। देखिए, arrival of European companies in India, Bharat में यूरोपियन कंपनियों का आगमन। अब आज सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला सवाल ये उठता है कि सर यूरोपियन कंपनी भारत क्यों आई, क्या आवश्यकता पड़ गई कि यूरोपियन कंपनियों को भारत आना पड़ा? तो देखो, सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, इन यूरोपियन कंपनियों का भारत में भारत में आने का उद्देश्य या प्रारंभिक उद्देश्य जो था वो था भारत के साथ मसालों का व्यापार करना, द ट्रेडिंग ऑफ स्पाइसेस, यानी मसालों का व्यापार करना। मसालों का व्यापार करने के लिए भारत में, मसालों का व्यापार करने के लिए भारत में पांच यूरोपियन कंपनी आई थी। सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, फिर डच आए थे, फिर अंग्रेज आए थे, फिर डेन आए थे और फिर फ्रांसीसी आए थे। भारत के साथ मसालों का व्यापार करने के लिए पांच यूरोपियन कंपनी भारत आई थी। और ये क्रम प्लीज आप सब लोग इस क्रम को याद रखिएगा पहले पुर्तगाली हैं, फिर डच हैं, फिर अंग्रेज हैं, फिर डेन हैं और फिर फ्रांसीसी हैं। मैं यहाँ आपको एक चीज़ और बताने का प्रयास करूँगा कि अभी हम लोग पहले ये यूरोपियन कंपनियों का भारत में आगमन पढ़ रहे हैं और इसके साथ-साथ हम ये भी पढ़ेंगे कि जो हमारे देश में उत्तरकालीन मुगल थे, प्लीज़ आप इस बात को ध्यान से समझिएगा। किस बात को? कि जो हमारे देश में उत्तरकालीन मुगल थे, यानी जो औरंगजेब के बाद मुगल आए, वो सब लोगों, उन, उन लोगों को इन यूरोपियन कंपनियों ने कैसे कंट्रोल किया, अंग्रेजों ने कैसे कंट्रोल किया, अंग्रेजों ने कैसे नियंत्रित किया, ये सारी बातें आज हम डिस्कशन करने जा रहे हैं। तो पहले क्वेश्चन का आंसर है, भारत के साथ मसालों का व्यापार करने के लिए पाँच यूरोपियन कंपनी, पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेन और फ्रांसीसी, ये भारत आए थे। और बेटा देखो, ये इनका प्रारंभिक उद्देश्य था। मसालों का व्यापार जो है ये इनका प्रारंभिक उद्देश्य था, लेकिन बाद में इन्होंने हमारे देश से कपड़े का व्यापार शुरू कर दिया, इंडिगो नील का व्यापार शुरू कर दिया, हर चीज का व्यापार इन्होंने हमारे देश से स्टार्ट कर दिया। तो इन पाँचों यूरोपियन कंपनियों में जो सबसे पहले भारत आए थे वो थे पुर्तगाली। और, और आज के इस सेक्शन में हम सिर्फ इन दो यूरोपियन कंपनियों को कवर करेंगे, पुर्तगाली और डच। अब इनमें सबसे पहले हम पुर्तगाली को कवर करते हैं। देखो बेटा, भारत आने वाला पहला यूरोपियन 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे का दिन, 17 मई 1498 को प्रथम यूरोपियन, प्रथम पुर्तगाली यात्री Vasco da Gama, Vasco da Gama Bharat आया। ये वास्को डिगामा भारत आया 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे को। प्रथम पुर्तगाली यात्री, प्रथम यूरोपियन वास्को डिगामा जो है वो भारत आया था। अच्छा साहब, ये भारत कैसे आया था? तो देखो बेटा, एक गुजराती व्यापारी थे जिनका नाम था अब्दुल मनी, जिनका नाम था अब्दुल मनी। वो साउथ अफ्रीका में एक जगह है, दक्षिण अफ्रीका में एक जगह है जिसका नाम है केप ऑफ गुड होप। वहाँ पर क्या कर रहे थे? मसाले बेच रहे थे। और इससे मिले, किससे मिले? वास्को डिगामा से। और वास्को डिगामा को वे अपने साथ भारत लेकर के आए। दोबारा से सुनिएगा, 17 मई चौदह को गुजराती व्यापारी अब्दुल मनी की सहायता से प्रथम पुर्तगाली यात्री Vasco da Gama Cape of Good Hope होते हुए भारत आया। केप ऑफ गुड होप होते हुए भारत आया। एक बात। दूसरी बात बेटा, सबसे बड़ी चीज ये जो है, ये आ, वास्को डिगामा केरल के कालीकट तट, जो हमारा राज्य है केरल, केरल के कालीकट तट पहुंचा था, कालीकट तट पहुंचा था। और केरल के जो शासक हैं यानी सोमारी या जुमेरिन, ये दोनों एक ही व्यक्ति हैं। ये एक ब्राह्मण शासक थे या हिंदू शासक थे। केरल के शासक सोमारी या जुमेरिन ने इसका स्वागत किया था। लेकिन मैं आपको यहाँ ये बता देना चाहता हूँ कि इससे पहले यानी जो ये यूरोपियन हमारे देश आए थे, इनसे पहले भारत के साथ अरब के व्यापारी व्यापार कर रहे थे। इसलिए इन अरब व्यापारियों ने, इसलिए इन अरब व्यापारियों ने व्यापारियों ने इस वास्को डिगामा का विरोध किया या बहिष्कार किया, इस वास्को डिगामा का विरोध किया या बहिष्कार किया। हम लोग ऐसा पढ़ रहे हैं, हम लोग ऐसा समझने का प्रयास कर रहे हैं कि 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे को प्रथम पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा गुजराती व्यापारी अब्दुल मनी की सहायता से केप ऑफ गुड होप होते हुए केरल के कालीकट तट पहुंचा और केरल के शासक सुमारी या जुमेरिन ने इसका स्वागत किया। देखो बेटा, एक चीज और समझने वाली है, एक चीज और जानने वाली है, वो क्या है कि हमारे देश के साथ पहले से मसालों का व्यापार कर रहे थे अरब व्यापारी, यानी जो ये यूरोपियंस थे या ये पुर्तगाली थे या जो वास्को डिगामा था, उसको अरब व्यापारी अपने कंपटीटर के रूप में, अपने अपने जो है प्रतियोगी के रूप में देख रहे थे। इसीलिए इन अरब व्यापारियों ने वास्को डिगामा का विरोध किया था। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि वास्को डिगामा का विरोध निम्न में से किसके द्वारा किया गया, तो अरब व्यापारियों के द्वारा इसने किया। अच्छा, अब आगे की चीज सुनिएगा। एक, एक ना बहुत शानदार सी चीज मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूं कि वास्को डिगामा जो भारत से स्पाइसेस ले गया था, यानी जो मसाले ले गया था, उसने ये मसाले अपने देश में 60 गुना दामों पर बेचे, 60 टाइम प्रॉफिट इसने 60 गुना दामों पर ये इन स्पाइसेस को यानी इन मसालों को बेचा। देखो बेटा, इतना ज़्यादा प्रॉफिट इसने कमाया। आप सोचिए, जो ये, ये जो मसाले ले गया था, एक रुपए में जो मसाले ले गया था, इसने 60 रुपए में बेचे। इतना ज़्यादा प्रॉफिट देख के क्या हो गया, दूसरा पुर्तगाली आ गया, तीसरा पुर्तगाली आ गया, चौथा पुर्तगाली आ गया और एक दिन पूरा पुर्तगाल चला आया। और पुर्तगालियों को देखते देखते डच आ गए क्योंकि प्रॉफिट बहुत ज़्यादा था। डच को देखते देखते अंग्रेज आ गए क्योंकि प्रॉफिट बहुत ज़्यादा था। डच को देखते देखते डेन आ गए और फ्रांसीसी आ गए। इस तरह हमारे देश में 5 यूरोपियन कंपनी आई थी। तो मैं आपको बता रहा था कि स-, वास्को डी गामा भारत से जो स्पाइसेस या मसाले ले गया था उसने 60 गुना दामों पर बेचा। फिर भैया 1500 में यानी 1500 में दूसरा पुर्तगाली यात्री पेड्रो अल्वरेस, अल्वरेस कैब्रल, कैब्रल ये भारत आया। 1500 में second Portuguese visitor Pedro Alvares Cabral ये भारत आया। अच्छा, उसके बाद बेटा 1502 में, 1502 में वास्को डिगामा फिर से भारत आया। वास्को डिगामा दोबारा से भारत आया। और फिर ये बेटा 1524 में, 1524 में ये वास्को डिगामा जो है वो तीसरी बार भारत आया। और बेटा उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद 24 दिसंबर, 24 दिसंबर 1524 को इस वास्को डिगामा गोवा में ही डेथ हो गई, गोवा में ही मृत्यु हो गई और गोवा में ही इसकी समाधि बनी हुई है। दोबारा से देखिए, यहाँ तक हम लोग पहुँच गए थे कि वास्को डिगामा जो मसाले भारत से खरीद के ले गया था उसने अपने देश में उन स्पाइसेस को 60 गुना दामों में बेचा। इसलिए इस प्रॉफिट को कमाने के उद्देश्य से 1500 में पेड्रो अल्वरेज कैब्रल ये दूसरा पुर्तगाली यात्री भारत आया उसके बाद 1502 में वास्को डिगामा दूसरी बार भारत आया। Vasco da Gama second time या दूसरी बार भारत आया। उसके बाद 1524 में ये वास्को डिगामा तीसरी बार भारत आया, लेकिन इस बार 24 दिसंबर 1524 को गोवा में इसकी डेथ हो गई और यहीं गोवा में इसकी समाधि बनी हुई है। हम लोग ऐसा पहले ये इनकी, ये पुर्तगालियों की बेसिक इंफॉर्मेशन है जिसमें आप लोगों ने ये जानने का प्रयास किया कि 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे को गुजराती व्यापारी अब्दुल मनी की सहायता से प्रथम पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा भारत आया। और ये अफ्रीका की एक जगह पड़ती है केप ऑफ गुड होप होते हुए भारत आया। ये केरल के कालीकट तट पहुंचा और जो केरल के शासक थे सुमारी या जुमेरिन, उन्होंने इसका स्वागत किया। लेकिन जो अरब व्यापारी थे वो इसे अपना प्रतियोगी समझते थे, इसलिए अरब व्यापारियों ने इसका विरोध किया। और ये वाला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 100% इसके आने की चांसेस बने रहते हैं कि ये भारत से जो स्पाइसेस यानी मसाले खरीद के ले गया था, इसने 60 गुना दामों पर बेचा। बस इसी प्रॉफिट के इंटेंशन से, इसी प्रॉफिट के उद्देश्य से 1500 में, 1500 में पेड्रो अल्वरेज कैब्रल नामक दूसरा पुर्तगाली यात्री भारत पहुंचा। उसके बाद बेटा पंद्रह सौ पंद्रह सौ दो में, 1500 सेकंड में या 1502 में वास्को डिगामा दूसरी बार भारत आया। 1524 में ये वास्को डिगामा तीसरी बार भारत आया और बेटा 24 दिसंबर 1524 को गोवा में इसकी मृत्यु हो गई या गोवा में इसकी डेथ हो गई। ये इनकी बेसिक इंफॉर्मेशन थी, बेसिक जानकारी थी। अब देखो हम पुर्तगाली कंपनी की बात करते हैं। देखो बेटा, इसने भारत में अपना ये जो व्यापार का प्रोग्राम था, इस प्रोग्राम को चलाने के लिए पुर्तगालियों ने अपनी एक कंपनी खोली थी और इस कंपनी का नाम था एस्तादो, एस्तादो the India. एस्तादो the India ये पुर्तगालियों की कंपनी थी। और इन्होंने बेटा इतना फेमस क्वेश्चन, इन्होंने 1503 में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ, कोचीन में खोली। ये चीज आप नोट कर लें, अपने पास समझ लें। पुर्तगालियों की जो कंपनी थी उसका नाम था एस्तादो द इंडिया. ये भारत में जो पुर्तगाली व्यापार चलता था उसको देखती थी कंपनी और इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री 1503 में कोचीन केरल में ओपन की। अच्छा, अब उसके बाद इस कंपनी के अधिकारियों की बात करते हैं।
देखो बेटा, पहला पुर्तगाली गवर्नर जो था वो था आपका Francisco de Almeida. Francisco de Almeida जो है वो हमारे देश में पहला पुर्तगाली गवर्नर था जिसने ब्लू वाटर पॉलिसी यानी नीले पानी की नीति को अपनाया। ब्लू वाटर पॉलिसी, नीले पानी की नीति क्या होती है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, अब तक कई बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कि भैया भारत में ब्लू वाटर पॉलिसी, नीले पानी की, देखो ये क्वेश्चन दो तरह से आता है। एक तो ऐसे आता है कि ब्लू वाटर पॉलिसी, नीले पानी की नीति किसके द्वारा स्टार्ट की गई थी, तो ऑप्शन होते पुर्तगाली, डच, अंग्रेज और डेन। तो आप आंसर लगाएंगे पुर्तगाली। अगर क्वेश्चन आ जाए कि निम्न में से किस गवर्नर ने या किस पुर्तगाली गवर्नर ने ब्लू वाटर पॉलिसी को स्टार्ट किया था, तो वो था आपका फ्रांसिस्को डी अल्मेडा। ये फ्रांसिस्को डी अल्मेडा जो है पुर्तगालियों का फर्स्ट या पहला गवर्नर था, पहला गवर्नर था जिसने ब्लू वाटर पॉलिसी, नीले पानी की नीति को अपनाया। नीले पानी की नीति के अंतर्गत इन्होंने ये कहा था कि ये जो हिंद महासागर है यानी इंडियन ओशियन है, अगर आप इसमें व्यापार करते हैं तो आपको एक टैक्स या एक कर देना होगा। क्यों भैया आपको हम टैक्स या कर क्यों दें? क्योंकि इन्होंने ऐसे कहा था कि ये जो सागर है इसका निर्माण हमारे गॉड ने, हमारे भगवान ने किया है, इसीलिए अगर आप में से आप, आप, आपके देश से कोई पानी का जहाज यहाँ से गुजरता है तो आपको उसके लिए टैक्स या कर देना होगा, जिसे ब्लू वाटर पॉलिसी या नीले पानी की नीति से जाना जाता है। उसके बाद बेटा पुर्तगालियों का दूसरा जो गवर्नर जनरल था उसका नाम था अल्फांसो अल्फांसो डी अली बुकर्क। ये बेटा पुर्तगालियों का सेकंड गवर्नर था, ये दूसरा गवर्नर था। और इसने, इसने क्या किया, इसने एक बड़ा ऐतिहासिक काम किया। 1510 में, 1510 में इसने बीजापुर के शासक, 1510 में इसने बीजापुर के शासक, बीजापुर के शासक कौन थे भैया उस समय? तो वो थे यूसुफ आदिल शाह, यूसुफ आदिल शाह। इसने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से क्या किया भैया? गोवा छीन लिया। ये गोवा वाला क्वेश्चन बहुत बहुत अच्छा है। दोबारा सुनो, ये अल्फांसो डी अल्बुकर्क जो है पुर्तगालियों का सेकंड गवर्नर था या दूसरा गवर्नर था, जिसने 1510 में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा छीना, यानी गोवा पर विजय प्राप्त की। हम लोग दोबारा से एक बार ये दो पुर्तगाली गवर्नर जनरल के बारे में पढ़ रहे हैं। अभी हम दो पुर्तगाली गवर्नर के बारे में पढ़ रहे हैं। पहला फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, जिसने नीले पानी की नीति स्टार्ट की। दूसरा अल्फांसो डी अल्बुकर्क, जो कि सेकंड गवर्नर था। इसने 1510 में बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह से गोवा छीना या गोवा प्राप्त किया। अब उसके बाद हम दो पुर्तगाली गवर्नर और देखेंगे <clears throat> जो कि हमारे देश में, भारत में जिनका बड़ा, जिन्होंने काम किया, पुर्तगाल के लिए काम किया है, उनमें अगले गवर्नर जो आते हैं वो हैं आपके नीनू, नीनू डी कूना। ये थर्ड या तीसरे पुर्तगाली गवर्नर थे। और इन्होंने बेटा क्या किया था? इन्होंने 1530 में, जैसे अभी तो मैं बता रहा था आपको कि 1530 में इसने क्या किया, इसने गोवा को अपनी राजधानी बनाया, गोवा को अपनी राजधानी, <clears throat> यानी यहीं से अब पुर्तगाली साम्राज्य के काम होते थे। अच्छा, फिर उसके बाद तीसरा, सॉरी चौथा गवर्नर, जो फोर्थ, हमें चार गवर्नर के बारे में जानना है। पहला था फ्रांसिस्को डी अल्मेडा, दूसरा था अल्फांसो डी अल्बुकर्क और थर्ड नीनू डी कूना, और फोर्थ हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं, फोर्थ महान गवर्नर जिसके बारे में हमें थोड़ा डिस्कशन करना चाहिए, तो वो था आपका Alfonso, Alfonso de, Alfonso de Sousa.
अल्फांसो डिसूजा ये, ये पुर्तगाली गवर्नर था, जिसके साथ कौन आए थे? <clears throat> जिसके साथ सेंट जेवियर, सेंट जेवियर भारत यात्रा पर आए थे। और इन सेंट जेवियर ने गोवा में पहले चर्च की स्थापना की, गोवा में फर्स्ट चर्च की स्थापना की, फर्स्ट चर्च, पहले चर्च की स्थापना की। देखिए <clears throat> नीनू डी कुना पुर्तगालियों का थर्ड गवर्नर था और इसने 1510 में गोवा को अपनी राजधानी बनाया। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि, आ, पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ खोली? तो हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं कि पुर्तगालियों ने अपनी पहली फैक्ट्री कोचीन यानी केरल में खोली। बेटा factory in the sense, factory का मतलब यहाँ किसी चीज़ की फैक्ट्री नहीं है कि जैसे वहाँ पेपर बन रहा हो या कपड़ा बन रहा हो या कुछ और बन रहा हो, ऐसा फैक्ट्री से कोई मतलब नहीं है। मैं आपको फैक्ट्री के बारे में बताऊँ तो ये वास्तव में गोदाम होते थे। गोदाम मतलब पुर्तगाल के लोग गांव-गांव जाते थे, मसाले यानी स्पाइसेस खरीदते थे और उन्हें एक जगह इकट्ठा करते थे और उसे इकट्ठा करके पानी के जहाज में लोड करते थे और अपने देश पुर्तगाल ले जाते थे। बस वही फैक्ट्री है। और कोचीन इनका प्रारंभिक व्यापारिक केंद्र रहा, लेकिन 1530 में नीनू डी कूना ने क्या किया, गोवा को अपनी राजधानी बनाया। उसके बाद अल्फांसो डिसूजा नामक पुर्तगाली गवर्नर आया, जिसके साथ सेंट जेवियर भारत यात्रा पर आए और इन्होंने सेंट जेवियर ने भारत में पहले चर्च की, <clears throat> गोवा में पहले चर्च की स्थापना की। उसके बाद अगली चीज जो आती है, अगला जो आता है आपका पॉइंट जो पेपर में, जो आपके एग्जाम में आने लायक है। देखो <clears throat> वैसे तो जब, जब हम लोग किसी के घर जाते हैं या कोई हमारे घर आता है तो विभिन्न प्रकार की, चाहे वो सामाजिक हो, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो सांस्कृतिक हो, ऐसी चीज़ों का आदान प्रदान होता है। आप भी किसी के घर गए होंगे, आपने देखा बड़ी सुंदर सी पेंटिंग लगी है तो आपने अपने घर में भी लगा ली, या आपके घर भी कोई आया और उसने देखा अरे आपके यहाँ तो एलईडी इतना अच्छा है, तो हो सकता है वही एलईडी वो लेके आ जाए। तो ऐसे ही मैं आपको बता दूं, ये पुर्तगाली अपने साथ तीन चीजें लेकर के आए थे। तीन काम इन्होंने हमारे देश में स्टार्ट किए थे। सबसे पहला जो था वो था जहाज निर्माण का कारखाना। जहाज निर्माण का कारखाना मतलब ए फैक्ट्री ऑफ शिप, जहाज निर्माण का कारखाना, यानी बेटा ए फैक्ट्री ऑफ शिप, जहाज निर्माण का कारखाना। दूसरी चीज जो ये लेके आए थे वो थी आपकी प्रिंटिंग प्रेस, यानी पुर्तगाली भारत में प्रिंटिंग प्रेस लेकर के आए। और तीसरी चीज जो थी <clears throat> वो थी आपकी जहाज निर्माण का कारखाना, प्रिंटिंग प्रेस। और तीसरी चीज जो थी वो थी तंबाकू की खेती, वो थी तंबाकू, तंबाकू की खेती, क्रॉप ऑफ टोबैको। ये इन्होंने जहांगीर के समय में भारत में स्टार्ट की थी। ये तीन चीजें आप नोट कर लें, जहाज निर्माण का कारखाना, प्रिंटिंग प्रेस और तंबाकू की खेती, ये पुर्तगालियों की भारत में देन है। अच्छा बेटा, मैं आपको एक चीज और बता दूं, जब पुर्तगाली हमारे देश आए थे तो उनके पास भारतीय मुद्रा नहीं थी। अब व्यापार कैसे करें, लेन देन कैसे करें, तो इसके लिए उन्होंने अपना गोल्ड कॉइन, यानी उन्होंने अपना सोने का सिक्का क्या किया, प्रयोग में लेके आए। और उस सोने के सिक्के का नाम था कुरुजेडा। कुरुजेडा ये पुर्तगालियों का गोल्ड कॉइन या सोने का सिक्का था। बेटा ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, इसलिए मैं आप चाहूँगा, मैं चाहूँगा कि आप इन्हें नोट करते भी चलें। ये कुरुजेडा पुर्तगालियों का गोल्ड कॉइन था, पुर्तगालियों का सोने का सिक्का था, जो कि उन्होंने भारत में व्यापार के लिए प्रयोग किया था। अच्छा, फिर उसके बाद <clears throat> एक माफी चाहूंगा, <clears throat> एक आखिरी और बहुत ही शानदार पॉइंट। देखो, हमारे देश में ना पांच यूरोपियन कंपनी आई थी। कौन-कौन सी यूरोपियन कंपनी आई थी, जरा कमेंट बॉक्स में एक बार मुझे बता दो। तो देखो सुनो, पांच यूरोपियन कंपनी आई थी, कौन-कौन सी आई थी लिखो जल्दी से फटाफट। तो मैं भी बता देता हूं, सबसे पहले पुर्तगाली, फिर डच, फिर अंग्रेज, फिर डेन और फिर फ्रांसीसी। सबसे पहले ये आए थे, सबसे पहले भारत आने वाले यूरोपियन थे पुर्तगाली। लेकिन बेटा सबसे बाद में भारत से जाने वाले, सबसे बाद में, सबसे बाद में भारत से भारत से जाने वाले यूरोपियन, ये सबसे बाद में भारत से जाने वाले यूरोपियन थे। बेटा ये 1961 यानी 1961 तक आपका गोवा हो गया, आपका दमन हो गया, आपका द्वीप हो गया, ये इन जगह पे क्या करते रहे, अपना शासन करते रहे। तो सबसे पहले भारत आने वाले यूरोपियन पुर्तगाली और सबसे बाद में भारत से जाने वाले यूरोपियन जो थे वो पुर्तगाली थे, जो 1961 तक गोवा में अपना शासन करते रहे। तो हमने पहले यूरोप पहली European company, first European company पुर्तगाल या पुर्तगाली की बात की, जिसमें हमने पढ़ा कि 17 मई चौदह सौ अट्ठानवे को प्रथम पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा भारत यात्रा पर आया। इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री 1503 में कोचीन केरल में ओपन की और उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा कि साहब ये तंबाकू की खेती, जहाज निर्माण का कारखाना, प्रिंटिंग प्रेस, ये सारी चीज़ें अपने साथ लेकर के आए और लास्ट में 1961 में ये भारत से गए हैं। अच्छा, अब हम दूसरी European company, second European company के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, जो है आपके डचेस यानी डच। देखो बेटा, डचेस, डच, ये जो थे वो हॉलैंड के नागरिक थे। ये जो डच हैं, सेकंड नंबर पे आते हैं आपके डच। ये बेटा हॉलैंड के नागरिक थे और हॉलैंड को वर्तमान में जो है वो काय के नाम से जाना जाता है, नीदरलैंड के नाम से जाना जाता है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि नीदरलैंड की राजधानी कहाँ है। इसे हॉलैंड, हॉलैंड से आए थे पहली बात, और दूसरी चीज़ हॉलैंड से आए थे और सेकंड वन जो है वर्तमान में हॉलैंड को नीदरलैंड के नाम से जाना जाता है। देखो बेटा, अगली चीज़ ये है कि मार्च 1602 में, 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी यानी Dutch East India Company, India Company की स्थापना की गई। डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई 1602 में। और बेटा इन्होंने 1605 में अपनी पहली फैक्ट्री, इन्होंने 1605 में अपनी पहली फैक्ट्री या पहला कारखाना जो ओपन किया था, फैक्ट्री जो ओपन की, पहली फैक्ट्री वो की थी आपकी मूसली पट्टनम। और मसूलीपट्टनम मतलब आंध्र प्रदेश में इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में ओपन की। दोबारा सुनिएगा, डच ये हॉलैंड या नीदरलैंड से आए थे। मार्च 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत के साथ व्यापार करने के लिए डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की गई। 1605 में इन्होंने अपनी पहली फैक्ट्री मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में खोली। अच्छा, अब देखो बेटा, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको कराने जा रहा हूं। देखिए इन्होंने क्या देखा कि एक भारतीय व्यक्ति सुबह सुबह ऐसे बढ़िया नहा धो के नाश्ता पानी करके बाहर टहल रहा है। इन्होंने उसको बुलाया, प्लीज आप ये स्टोरी ध्यान से सुनिएगा। इन्होंने बुलाया और कहा कि क्या हमारे लिए काम करोगे? भारतीय ने कहा ठीक है हम करेंगे, लेकिन हमारा क्या फायदा होगा? तो उसने कहा आपको सौ रुपए मिलेंगे। भारतीय ने कहा ठीक है, काम क्या है? काम कुछ नहीं है, गांव-गांव जाना है, स्पाइसेस यानी मसाले इकट्ठा करने और लेके आने, बस। अच्छा, भारतीय ने काम किया, सौ रुपए मिले, बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन काम किया, फिर सौ रुपए मिले, बहुत खुश हुआ। तीसरे दिन काम किया, सौ रुपए मिले, बहुत खुश हुआ। पांच दिन काम करने के बाद वो दो दिन गायब हो गया। दो दिन बाद आया, वो, अ, डचेस ने पूछा, डच अधिकारी ने पूछा, भाई दो दिन तक कहाँ थे? तो उसने कहा साहब तबीयत खराब थी। तो उन्होंने कहा इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, आपकी तबीयत खराब थी, आप काम कर नहीं सकते थे इसलिए नहीं आए, कोई बात नहीं है, दो सौ रुपये रखो। भारतीय बड़ा खुश हुआ कि भाई दो दिन हमने काम नहीं किए और दो सौ रुपया मिला है, तो, अ, दो सौ रुपये मिला है। फिर थोड़े दिनों बाद भारतीय व्यक्ति ने कहा सर देखिए होली है, मैं पंद्रह दिन की छुट्टी जा रहा हूँ। डचेस ने क्या किया, तुरंत पंद्रह सौ रुपया यानी पंद्रह दिन की सैलरी दी। मैं इस कहानी से आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, पहली चीज, ये पहले यूरोपियन थे या ये पहली कंपनी थी जिसने भारत में वेतन भोगी कर्मचारी यानी सैलरीड एम्प्लॉइज अपॉइंट किए। इससे पहले वेतन भोगी कर्मचारी हमारे देश में किसी ने अपॉइंट नहीं किए थे, नियुक्त नहीं किए थे। इस कहानी के दो सेंस हैं। पहली चीज तो डच पहली कंपनी थी जिसने भारत में वेतन भोगी कर्मचारी नियुक्त किए, और दूसरा इस कहानी का उद्देश्य ये था, ये बताना चाहती है कि डच कंपनी भारतीयों को अपनी ओर अट्रैक्ट करना चाहती थी ताकि वो भारतीय बाजार पर अपना नियंत्रण स्थापित कर सके। लेकिन बेटा उसके बाद जब इनका डचेस का व्यापार भारत में बढ़ता गया। व्यापार जब भारत में बढ़ता गया डचेस का, तो ये बात ब्रिटिशर्स, इंग्लिश या अंग्रेजों को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। और अंग्रेज और डचेस के बीच क्या हुआ? युद्ध हुआ। कब हुआ? 25 नवंबर 1759 को, सत्रह सौ उनसठ को पश्चिम बंगाल में या वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे, हुगली नदी के किनारे, नदी के किनारे, किनारे कौन सा युद्ध हुआ? बेदरा का युद्ध, बेदरा का युद्ध हुआ। और इस बेटा, इस बेदरा के युद्ध को चिनसूरा का युद्ध भी कहा जाता है। चिनसूरा का युद्ध हुआ। और बेटा इस युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पराजित किया और भारत से बाहर निकाल दिया। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोबारा सुनिएगा। <clears throat> जब भारत में डच, डच कंपनी की मांग बढ़ती जा रही थी, ये भारतीय व्यापार पर अपना अधिकार स्थापित करती जा रही थी, तब बेटा 25 नवंबर 1759 को, सत्रह सौ उनसठ को अंग्रेज और डचों के बीच बेदरा का युद्ध या चिनसूरा का युद्ध हुआ। ये युद्ध पश्चिम बंगाल में हुगली नदी के किनारे हुआ था। ये बेदरा वेस्ट बंगाल में ही पड़ता है। और इस युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पराजित किया और भारत से बाहर कर दिया और इस तरह ये डच कंपनी खत्म हो गई। अब यहाँ एक क्वेश्चन आता है कि ये फर्स्ट यूरोपियन थे, ये पहले यूरोपियन थे जो भारत से गए, भारत से जाने वाले ये पहले यूरोपियन थे और सबसे बाद में जाने वाले वो पुर्तगाली थे। और एक लास्ट क्वेश्चन बस, ये जो डचेस थे ये भारत में अपना व्यापार करने के लिए पैगोडा नामक, पैगोडा नामक गोल्ड कॉइन का या पैगोडा नामक सोने के सिक्के का, गोल्ड कॉइन सोने का सिक्का प्रयोग में लाते थे।
बेटा उनके गोल्ड कॉइन, पुर्तगालियों के गोल्ड कॉइन का नाम था कुरुजेडा और डचेज के गोल्ड कॉइन का नाम था पैगोडा। ये इनका गोल्ड कॉइन था। आज इस क्लास में हमने पुर्तगाली और डचेज के बारे में पढ़ा है। अब अगली क्लास में हम अंग्रेज, डेन और फ्रांसीसी इन तीनों को पढ़ा है। आप इसको पढ़ें, अच्छे से नोट्स तैयार करें। मैं आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता हूं। घर बैठ के आप हमारे GMR Competition Edge के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैथ, रीजनिंग, जीएस ये सारे सेक्शन पढ़ सकते हैं। चलिए धन्यवाद। Thank you, thank you so much.